कक्षा नौ, एक्सरसाइज एक पॉइंट तीन, इसमें प्रश्न है पहला, निम्न भिन्नों को दशमलव रूप में लिखिए और बताइए कि प्रत्येक का दशमलव प्रसार किस प्रकार का है। तो छत्तीस बटा सौ था, हमने छत्तीस क्योंकि अंश है, ऊपर है, इसलिए छत्तीस अंदर लिखा, सौ बाहर। सौ के पहाड़े में छत्तीस आ नहीं सकता था, इसलिए हमने सबसे पहले लगाया दशमलव। दशमलव लगाते ही छत्तीस के पीछे लग गया जीरो, तो ये बन गया तीन सौ साठ। सौ के पहाड़ में सौ तिया तीन सौ, बाकी बच गया साठ। दशमलव की वजह से एक जीरो लग गया तो सौ छिका छह सौ। ये दशमलव इसको भाग करने से, छत्तीस को सौ से भाग करने से हमारे पास आ गया जीरो दशमलव तीन छह। तो पहला भाग यही था कि दशमलव रूप में लिखिए, वो हमने लिख दिया। अब हमने देखा कि यहाँ शेषफल जीरो आ गया, तो हमने सीखा था कि जहाँ शेषफल जीरो आ जाए और भाग खत्म हो जाए, ऐसे दशमलव प्रसार को हम कहते हैं सात दशमलव। तो यही हमने लिखा यहाँ, यह सात दशमलव है। इसी प्रकार से एक बटा ग्यारह, तो एक बटा ग्यारह के लिए एक को हमने अंदर लिखा और ग्यारह को बाहर भाग करा, लेकिन हमने देखा कि एक ग्यारह के पहाड़े में नहीं आता तो हमने लगाया दशमलव। दशमलव लगाते ही यहाँ पे बन गया दस, लेकिन ग्यारह के पहाड़े में दस नहीं आ सकता क्योंकि दस ग्यारह से छोटा है, तो हमने यहाँ लगाया जीरो। यह जीरो लगाते ही एक और जीरो यहाँ लिखी तो ये बन गया सौ। ग्यारह के पहाड़े में ग्यारह नाया ग्यारह नाया निन्यानवे, सौ में से निन्यानवे गया एक। दशमलव की वजह से यहाँ पर एक जीरो आई, लेकिन दस अभी ग्यारह से छोटा है तो एक और जीरो लगाई तो यहाँ बन गया सौ, ग्यारह नाए, उसके बाद फिर से ग्यारह नाए निन्यानवे, सौ में से निन्यानवे निकाला एक, फिर से दशमलव की वजह से यहाँ जीरो आ गई, लेकिन ये दस अभी भी ग्यारह से छोटा है तो एक जीरो लगाने से यहाँ बन गया सौ, फिर नौ लगाया तो ग्यारह नाइन निन्यानवे एक, ये एक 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 बार बार रिपीट होगा, यानी यह जो है ये बार बार रिपीट होती रहेगी, इसका अंत नहीं होगा। तो एक बटा ग्यारह का दशमलव प्रसार तो हो गया जीरो दशमलव जीरो नौ जीरो नौ जीरो नौ dash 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 का मतलब इसका कभी अंत नहीं होगा। तो हमने सीखा था जिसका अंत ना हो वो होता है अनवसानी, और क्योंकि इसमें जीरो नौ जीरो नौ जीरो नौ बार बार रिपीट हो रहा है इसलिए यह है आवर्ती। तो यह, यह दशमलव प्रसार कैसा हो गया? यह दशमलव प्रसार यह अनवसानी आवर्ती दशमलव है। इसी का एक और भाग देख लेते हैं। तीसरा भाग है चार सही एक बटा आठ। तो सबसे पहले हमें पता है कि इसे हल करने के लिए जो हर होती है उसको ऐसे का ऐसे लिखते हैं, उसके बाद इसे इसके साथ गुना करेंगे और जो उत्तर आएगा उसमें ऊपर वाला एक प्लस करेंगे। देखिए आठ गुना चार, आठ चौके बत्तीस प्लस एक तैतीस। आठ को नीचे लिखा, आठ चौके बत्तीस प्लस एक तैतीस ऊपर लिखा। तैतीस बटा आठ के लिए तैतीस को हमने अंदर लिखा, आठ को बाहर। इसे जब भाग में बदला तो ये आ गया चार दशमलव एक दो पांच और हमने देखा कि हमारा जो शेषफल है वो जीरो आ गया। शेषफल जीरो आ गया, इसका मतलब दशमलव का भाग का अंत हो गया, दशमलव खत्म हो गई, इसलिए इसका अंत हो गया, इसलिए यह सात दशमलव है।